लोकसभा चुनाव की मतगणना 4 जून को होगी, जिसे लेकर निर्वाचन विभाग द्वारा तैयारियां पूरी कर ली गई है। उप जिला निर्वाचन अधिकारी नीलिमा तक्षक ने बताया कि JAIPUR LOK Sabha SEAT की मतगणना राजस्थान कॉलेज और जयपुर ग्रामीण की मतगणना कॉमर्स कॉलेज में होगी। उन्होंने बताया कि जयपुर निर्वाचन क्षेत्र की मतगणना एक सौ इक्यावन राउंड और जयपुर ग्रामीण की मतगणना 161 राउंड में की जाएगी। इसके साथ ही मतगणना स्थलों पर सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं और सभी प्रकोष्ठ, प्रकोष्ठों के लिए नियंत्रण कक्ष भी स्थापित किए गए हैं। और लोकसभा चुनाव की मतगणना की तैयारियों पर और अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता मोहम्मद अतीक हमसे जुड़ चुके हैं। आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि जयपुर में मतगणना को लेकर क्या कुछ तैयारियां चल रही है। जी अतीक। अतीक, लोकतंत्र का सबसे बड़ा उत्सव जिस उत्साह के साथ मनाया गया, आज उसका अंतिम चरण है। पूरा देश और प्रति प्रदेश जो है वो उस घड़ी का इंतजार कर रहा है जिस दिन ईवीएम पर जो लगा हुआ ताला है वो खुलेगा। इसको लेकर राजस्थान की बात करी जाए तो राजस्थान में निर्वाचन विभाग ने क्या कुछ तैयारियां कर रखी है? जी अतीक।
चार जून को लोकसभा चुनावों की मतगणना के लिए प्रशासन ने बहुत पुख्ता इंतजाम कर रखे हैं। अगर मैं बात करूं राजस्थान कॉलेज और कॉमर्स कॉलेज में दो जगहों पर दो विधा, दो लोकसभा सीटों के लिए मतगणना होगी। तीन लेयर में यहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था की गई है। पहली लेयर में पैरामिलिट्री के फोर्स की लगाई गई है, दूसरी लेयर में पीएससी के जवान तैनात है और तीसरी लेयर में जो राज्य की पुलिस है वो तैनात है। अब इसके अलावा जो, जो सीसीटीवी फुटेज है और इसके अलावा जो सीसीटीवी है और इस तरीके से उनकी निगरानी की जा रही है कि कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता है। इसके अलावा और भी कई सारी तैयारी की गई हैं, जैसे कि ईवीएम को लेकर के जो, जो जानकारी दी जाएगी, वहां पर जो स्ट्रांग रूम है, रूम के आसपास में ही जो रूम बनाए गए जहां पर कॉन्फ्रेंस हॉल है, मीडिया के लिए कक्ष बनाए गए हैं और जो ऑब्जर्वर होंगे उनके लिए अलग रूम बनाए गए हैं। इस तरीके से चीजें होंगी। और कितने राउंड में वोटिंग हुई ये भी मैं आपको बताता हूं। जो जयपुर शहर लोकसभा सीट है वहां पर एक सौ इक्यावन राउंड में जो, अ, गिनती होगी और इसके अलावा जो जयपुर ग्रामीण लोकसभा क्षेत्र है वहां पर एक सौ इकसठ राउंड में, यानी कि तीन सौ बारह राउंड में कुल मिलाकर के जो यहाँ पे काउंटिंग होगी और उसके बाद में चीजें निकल करके आएंगी।
जी।
विकास।
जी अतीक, जो राजनीतिक पार्टियां हैं अगर उनकी बात करी जाए तो 4 जून को लेकर आपने उनका दौरा किया होगा, उनके जो हेड ऑफिस है वहां पर, तो वहां पर क्या कुछ माहौल चल रहा है 4 जून की मतगणना को लेकर?
माहौल तो बहुत गर्म नजर आ रहा है, जिस तरीके से जैसे जैसे चुनाव खत्म हो रहे हैं, जैसा कि आज अंतिम पड़ाव पर है लोकसभा 2024 का जो इलेक्शन है, आज मतदान हो रहे हैं। अब जो 4 जून को मतगणना होगी उसके लिए सभी राजनीतिक दलों ने अपना जो रणनीति बनानी शुरू कर दी है। कांग्रेस पार्टी में हमने जब गए वहां पर और जब भाजपा की तरफ हमने रुख किया तो वो जो नेता थे, नेता अपने कार्यकर्ताओं को टिप्स दे रहे थे कि कैसे जब वो मतगणना होगी तो जो ईवीएम मशीन होगी उसको कैसे उसको देखेंगे और जो डेटा होता है, डेटा का मिलान किया जाता है। जो डेटा होता है मतलब कितने वोट पड़े और कितने जो है नोटे पर, नोटा पर गए और उसके अलावा कितनी वहां की संख्या रही, कितने मतदाता कुल रहे, ये डेटा मिलान करने के बाद जब उचित पाया जाएगा तभी उसको जो है ईवीएम को ओपन किया जाएगा। तो इस तरीके से जो सभी राजनीतिक दल हैं अपने अपने हिसाब से अपने समीकरण बना रहे हैं। विकास
जी अतीक, अतीक एक महत्वपूर्ण सवाल, जो प्रदेश की जो जनता है वो घर बैठे चुनाव का जो एकदम सटीक परिणाम जानना चाहे तो उसके लिए निर्वाचन विभाग ने क्या कुछ विशेष व्यवस्था की है? ऐसा कोई ऐप वगैरह कोई तैयार किया है? ऐसी कोई जानकारी अगर आपके पास में है तो वो हमारे दर्शकों से साझा जरूर कीजिए। जी।
विकास, निर्वाचन विभाग ने जो मतगणना है उसकी पल पल की अपडेट देने के लिए एक ऐप बनाया है जिसका नाम है वोटर टर्नआउट ऐप। इसे कोई भी अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकता है। डाउनलोड करने के बाद में इसमें जब मतगणना होगी तो उसमें समयानुसार जो भी अपडेट्स रहेंगी वहां से लोग पता कर सकते हैं। और इसके अलावा भी और भी कई सारी चीजें हैं, जब भी कभी मतगणना में कई सारे राउंड को लेकर के उस हिसाब से वहां पर चीजें अपडेट की जाती हैं कि किस राउंड में कितने वोट्स पड़े हैं।
जी। जी।
तो चूंकि मीडिया है, ये मीडिया के माध्यम से तो लोग जानते ही जानते हैं, लेकिन अगर स्वयं मोबाइल के माध्यम से अगर वो जानना चाहें कि एक्चुअल कितनी वोटिंग हो रही है, कितने परसेंटेज वोट पड़े हैं, इस तरीके से ये ऐप डिजाइन किया गया है।
जी।
विकास।
जी अतीक, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे तमाम जानकारी साझा करने के लिए।